Hello dear friends, welcome, good evening. आप सभी का स्वागत है आपके अपने एप्लीकेशन, आपके अपने चैनल, आपके अपने platform quick tricks by sahil sir के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। फटाफट जुड़ जाइए, शुरू करने जा रहा हूँ। Previous year question and mock test की बात करनी है। दो प्रीवियस ईयर पेपर, एक मॉक टेस्ट, इसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं हम लोग। तैयारी कर रहे हैं cgl की और इसी बार का cgl क्वालिफाई करना है, तो प्लीज़ साथ में जुड़े रहिएगा। शुरू कर लेता हूं सेगमेंट अपना ये, और दो प्रीवियस पेपर ऑलरेडी डिस्कशन कर चुका हूं। आज बात होगी मॉक टेस्ट की, यानी कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो कवर अप करेंगे, cgl के लेवल के ही हैं। ऑब्वियसली कहीं ना कहीं cgl के प्रीवियस पेपर से ही पिक किए हुए हैं, लेकिन अच्छे क्वेश्चंस हैं जो आपको हेल्प करेंगे उस लेवल की चीज़ों को टैकल करने में जो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो फटाफट जुड़ जाइए, शुरू कर लेते हैं segment. Like share please subscribe कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन ऑन कर लें। और फिर याद दिलाता चलूं अपने टारगेट बैच और फाउंडेशन बैच के बारे में। मतलब प्रीवियस ईयर पेपर के थ्रू जो हम लोग बात कर रहे हैं, मॉक टेस्ट सिक्स नंबर का डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर क्या होगा, आपको क्वेश्चंस मिलेंगे और क्वेश्चंस के थ्रू हम लोग आंसर देकर के उनकी प्रैक्टिस करेंगे कि क्या-क्या चीज़ें हमारी कवर अप हैं, क्या लेवल आता है, कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कैसे आंसर करना है, सॉल्व कैसे करना है, एलिमिनेशन कैसे करना है, ये सब क्वेश्चंस के थ्रू बात होती है। लेकिन अगर आपको टॉपिक कंफर्म नहीं होगा, मतलब जैसे रीअरेंजमेंट का पोर्शन पूछा गया, आप रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को टैकल कैसे करना चाहिए, यहाँ तो मैं डिस्कस करूंगा ही आपके साथ, लेकिन एक्चुअल में पैटर्न क्या होना चाहिए, क्लोज से सॉल्व करने का मेथड क्या होना चाहिए, एंटोनिम सिनोनिम में एलिमिनेशन कैसे हैं, अननोन वर्ड्स को कैसे गेस करना चाहिए, या फिर फिल इन द ब्लैंक्स में कौन से लॉजिक्स लग सकते हैं, स्पॉटिंग एरर में क्वेश्चन टेंस का आया है, नाउन का, प्रोनाउन, एडवर्ब, वर्ब, इन चीज़ों को active passive direct indirect, इन पोर्शंस को अगर आप कवर करना चाहते हैं टॉपिक वाइज, एक एक टॉपिक बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक, हाई वर्जन तक आप सीखना चाहते हैं, तो ये है आपके लिए सोल्यूशन। इंग्लिश का एसएससी का फाउंडेशन बैच 499 जस्ट ऑफर प्राइस में अवेलेबल है। सिर्फ एक सौ एक बार का पेमेंट है आपका ये, और वन ईयर की वैलिडिटी के साथ आपको मिलता है ये कोर्स। और इसमें जो टॉपिक्स कवर्ड होते हैं, आप एक बार नज़र अगर मारोगे तो शायद ही कोई ऐसा टॉपिक बचा होगा जो इसमें नहीं होगा। सबके सब टॉपिक्स कवर्ड हैं। Basics of grammar, parsing, parts of speech, plus noun, pronoun, article, verb, verb और उसके टाइप्स, मतलब जितना डिटेल में चीज़ें पूछी जा सकती हैं। सिंटैक्स हो गया, modal auxiliaries, non finite verb है, gerund, infinitive, participle, time, tense, adverb, preposition, voice, speech या नरेशन, Conjunction, conditional sentences, question tag, superfluous, सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा। मतलब ये कोर्स करने के बाद ना कहीं और जाने की ज़रूरत आपको नहीं है, किसी भी किताब से अलग से आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, क्वेश्चंस आप उठा सकते हो और वो भी देखते ही सॉल्व कर लोगे, समझ में आने लगेगा कौन से टॉपिक से है, बस कवर अप एक बार करने की देर है, ठीक है ना। तो ये सोल्यूशन है आपके लिए। अगर आपकी प्रॉब्लम रही है इंग्लिश हमेशा से, कैसे सॉल्व करना है, कैसे समझना है, वोकैब कैसे तैयार करनी है, रीडिंग नहीं कर पाते हैं, बोल नहीं पाते हैं, समझ नहीं पाते हैं, बैकग्राउंड नहीं रहा कभी, आ, किसी ने आपको वैसे चीज़ें हेल्प नहीं करी, उन सब का सोल्यूशन है ये। बेसिक लेवल से एडवांस वर्जन तक जितनी डिटेल में चीज़ें पूछी जा सकती हैं वो सब मैंने डिस्कशन कर ली है, ठीक है ना। आराम से इसको अवेल करिए और फ़ायदा उठाइए। पहली क्लास मतलब आप एक एक टॉपिक कवर करोगे ना और उसको करने के तुरंत बाद आप एक्सरसाइज सॉल्व करके देखो, आपको फ़ायदा तुरंत दिखाई पड़ेगा, ठीक है। जो चीज़ें नहीं समझ में आती थी, अभी तक हम केवल रट लिया करते थे, उनका प्रॉपर डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन, उनका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, ये सब मैंने कवर अप कर रखा है इसमें, ठीक है ना। तो ये एक पार्ट ज़रूर अपने पास रखना, इसको प्लीज़ अवेल कर लीजिए, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। और एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, किसी भी लेवल का एग्जाम हो, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। मतलब जितने लिखे हैं ना उनके अलावा और भी टॉपिक्स हैं जो मैंने कवर अप किए हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ें ज़रूर ध्यान रखिए, बहुत आसानी से अवेल कर सकते हो आप इस बैच को। प्राइस मैटर ज़्यादा नहीं करता, ये ध्यान रखें। और ऑनलाइन मिल जाएगा, जितनी बार चाहो आप उसको रिवाइज कर सकते हो, रिपीट कर सकते हो, डिस्कशन आप उसका कर सकते हो मैसेजेस से। और यूट्यूब पर जो क्लासेस आपको मिल रही हैं यहाँ पे आप डिस्कशन करके जुड़ सकते हैं हमारे साथ। बट ये बैच एक बार ज़रूर कवर अप कर लीजिए। अच्छा, टारगेट बैच जो चल रहा है इंग्लिश का, अगर आपको टॉपिक्स में कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आपको प्रॉब्लम केवल प्रैक्टिस में है, तो प्रैक्टिस के लिए जो बैच है वो हमारा C H S L C G L 2024 target करते हुए टारगेट बैच है इंग्लिश का। और इसमें topic wise practice, mock paper, revision concepts का क्विकली करवाया जा रहा है। 199 में ये अवेलेबल है, 6 मंथ्स की वैलिडिटी के साथ। प्रैक्टिस मोड पे आने के लिए ये टॉपिक, ये बैच आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल है, अगर प्रैक्टिस करनी है मेन तो, ठीक है ना। हाँ, अगर आपको टॉपिक्स भी कवर अप करने हैं तो फाउंडेशन बैच, दोनों बैचेस की अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है, दोनों आपके लिए अवेलेबल हैं। और अगर आप कंबाइनली चाहते हैं, मतलब मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीके सबको कंबाइनली एक साथ कवर अप करना चाहते हैं, तो ये बैच आपके लिए अवेलेबल है, अगेन 6 मंथ्स की वैलिडिटी के साथ है। इसमें सारे सब्जेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। टारगेट बैच का ही ये एक पूरा का पूरा कंप्लीट वर्जन है, जिसमें English independently, reasoning, maths, GK आप अलग-अलग भी अगर परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं। कहाँ से? Quick tricks by Sahil sir इस एप्लीकेशन से। ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, डाउनलोड कर लीजिए। इस पे माई कोर्सेज में जाएंगे, सारे के सारे कोर्सेज, कोर्सेज आपको दिखाई पड़ जाएंगे।
जो आपको पसंद आता है, जो आपके काम का है, जो आपको लगता है आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम करता है सेगमेंट, वो आप वहाँ से अवेल कर लीजिए, ठीक है ना। तो ये छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन ज़रूर ध्यान रखिएगा। अभी आ जाते हैं अपने क्वेश्चंस के सेगमेंट पे। अब क्वेश्चंस देखना ध्यान से, दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी, वही पुरानी चीज़ें कई बार बता चुका हूँ, फिर भी याद दिला दूँ। डायरेक्शन पढ़ेंगे कि क्या लिखा हुआ है, मतलब करना क्या है। टॉपिक अगर डिसाइड हो पाएगा किस टॉपिक से ये क्वेश्चन, तो वो देखेंगे, ताकि टॉपिक्स कौन-कौन से इंपॉर्टेंट हैं वो समझ में आ जाए। उसके अलावा एलिमिनेशन कैसे करना है, लॉजिक क्या लग रहा है सॉल्व करने का, वो डिस्कस करेंगे। और प्लीज़ ये ध्यान रखना कि मेरा आंसर जो आएगा फाइनल, उसके पहले आपका आंसर आ जाना चाहिए, आप सिर्फ टैली करते चलना, ठीक है ना। किसी भी चीज़ का आप रीज़न नहीं समझ में आया तो मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा। मेरे एक्सप्लेनेशन को सुनने के बाद ना आपका क्वेश्चन का कंफ्यूजन बिल्कुल खत्म हो जाएगा। देखो क्या लिखा हुआ है, Bharti finished to read such a thick book in just two days. अच्छा यहाँ पे भानु लिख दिया, ये भारती ही होगा आई थिंक, इसको भारती कर लेना, कोई इश्यूज नहीं। Bharti finish to read such books. अब ये रूल, अब देखो मुझे कैसे समझ में आया, ये प्रैक्टिस की केवल बात है। मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये कौन से चैप्टर से जानते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये कौन से चैप्टर से है क्वेश्चन, तो शायद आपको प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये एक चैप्टर ही ऐसा है जो बच्चों के लिए बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। ये नॉन फाइनाइट वर्ब के जेरंड पोर्शन से आया है। अब इसमें मैंने क्या पढ़ाया हुआ है, एक छोटा सा एक आपको क्विकली रिवाइज करवा देता हूँ। कुछ वर्ब मैंने वहाँ पे लिखवाई हैं, ऐसी होती हैं कुछ वर्ब, फिनिश उन्हीं में से एक वर्ब है, जिसके बाद आप देखो तो यहाँ टू और रीड लिखा हुआ है, और टू और रीड पहचान है, इसको बोला जाता है इन्फिनेटिव। अब इन्फिनेटिव क्या है ये आपको उस चैप्टर में आराम से समझ में आ जाएगा, डिटेल में मैंने समझाया है, है ना। तो फिनिश के बाद दिया हुआ है आपको इन्फिनेटिव, जबकि सच ये है कि कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जिनके बाद इन्फिनेटिव का इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि उनके बाद जेरंड का इस्तेमाल होता है, और जेरंड वर्ब की आईएनजी फॉर्म होती है। तो यहाँ पर जो टू रीड लिखा है ना, इसको हटाकर हमें रीडिंग करना पड़ेगा। तो सही सेंटेंस होगा Bharti finished reading such up. तो यहाँ पर भी टू रीड की जगह रीडिंग करेंगे, इसका मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? हाँ बिल्कुल सही है, फोर्थ वाला सही आंसर होना चाहिए, ऑप्शन नंबर फोर सही था आपका भी। टैली करते चलना बेटा, question number one, option number four. कोई और आंसर भी अगर आपने टिक कर दिया हो तो उसको जस्टिफाई कर सकते हो आप, अगर तो बता दो कि क्या होना चाहिए सही आंसर। चलो क्वेश्चन नंबर टू में देखो, Out of the four alternatives, choose the one which best expresses the meaning. अब मीनिंग को एक्सप्रेस करने वाला मतलब इनडायरेक्टली देखो दे रहे हैं कि आपसे वो पूछ रहे हैं सिनोनिम का क्वेश्चन, और एस्टिमेट वर्ड दिया हुआ है, एसेस, सॉल्व, डिस्कवर, बिलीफ। फटाफट गेस करिए क्या मतलब निकलता है एस्टिमेट का और क्या होना चाहिए आपका सही आंसर। पहले आप बता दें, फिर मैं डिस्कस करता हूं इस क्वेश्चन का सही आंसर। जल्दी से क्विकली बताएंगे फटाफट, जो भी आपको लगे, कोई इश्यूज नहीं है, जो भी लगे, जो भी, कोई इश्यूज नहीं। एस्टिमेट का मतलब अगर पता होगा ना देखो तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। एस्टिमेट का मतलब होता है किसी चीज़ का मूल्यांकन करना, है ना। एस्टिमेट को हिंदी में हम लोग बोलते हैं किसी भी चीज़ का मूल्यांकन करना। एस्टिमेटेड वैल्यू मतलब गेस की हुई, अनुमानित, अनुमान लगाना, ये भी मीनिंग एक निकल सकता है। अब अनुमान लगाने का अगर अब आप यहाँ से एलिमिनेशन अगर करो तो आप खुद देखो, सॉल्व करना होता नहीं है, डिस्कवर खोजना होता है, बिलीव विश्वास करना होता है। आई एम श्योर ये सब ऑप्शंस खराब हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। एसेस करना, विश्लेषण करना, किसी चीज़ में आ, किसी चीज़ को खोजना, उसको, उसका अनुमान लगाना, उसका मूल्यांकन करना, एसेस करना, ये आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। एस्टिमेट का करेक्ट ऑप्शन एसेस, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है आपके लिए वो है ये question number third. In the following question four alternatives दिए हुए हैं, सब्सटीट्यूट करना है गिवन वर्ड्स को। अच्छा, which can one word given, मतलब पूरे के पूरे पार्ट को रिप्लेस करना है, यानी ये क्वेश्चन आपका है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का। अब वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का जब क्वेश्चंस करते हैं ना तो फिर ये ध्यान रखना कि सारे के सारे वर्ड्स बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। A person who is absolutely necessary for someone or something, किसी भी पर्सन के लिए कोई पर्सन अगर बहुत नेसेसरी uh, होता है, बताइए क्या बोलेंगे उसको? नेसेसरी होना, बहुत इंपॉर्टेंट होना, बताइए, गेस करिए फटाफट जल्दी से। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन।
अब ऑप्शंस जो दिए हैं ना, ये ऑप्शंस भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं, पता होना चाहिए बेटा आपको ये सारे के सारे ऑप्शंस भी। अगर ऑप्शंस नहीं पता होंगे तो भी प्रॉब्लम होगी। कोई ऐसा ऑप्शन इनमें जो नहीं पता है या ज़्यादातर ही नहीं पता हो तो भी आप मेंशन कर सकते हो, कोई इश्यूज नहीं है। सीख के आज आप जाओगे, इसमें कोई डाउट नहीं है। देखो वन बाय वन, इनडिस्पेंसेबल है, इनडिलाइबल है, इनएफेबल है, इनफेलिबल है, सारे ऑप्शन इन से ही दिए हुए हैं। आप इन का मतलब जानते हैं, इन अपोजिट, जैसे फाइनाइट का अपोजिट आपको पता है इनफाइनाइट होता है, है ना, तो इन उसको अपोजिट करने के लिए यूज किया जाता है। अब वन बाय वन सारे के सारे वर्ड की अगर मीनिंग चेक करी जाए तो देखो इनडेलिबल, इनडेलिबल का मतलब होता है वो पर्सन, हाँ ठीक है ठीक है, बता दो बता दो। डेलिबल मैंने पढ़ाया, ये देखो जब वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन की आपसे क्लास ली थी तो उसमें ये वर्ड डिस्कस किया हुआ था डेलिबल। अब डेलिबल को आप रिलेट कैसे कर सकते हो, देखो डेलिबल वर्ड अगर आप डेल से ले लो। अब डेल कैसे होता है, कंप्यूटर में आपने एक की देखी होगी डेल की, है ना। अब ये डेल की जो होती है की, कंप्यूटर में जो कीबोर्ड पे की होती है, उस डेल को शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया है ना। किसका शॉर्ट फॉर्म है ये, तो I am sure आपको ये समझ में आएगा कि ये भैया शॉर्ट फॉर्म लिखा गया है डिलीट का, है ना। तो डेल को अगर हम डिलीट से ले लें तो इनडेलिबल मतलब जिसे मिटाया या डिलीट ना किया जा सके, ऐसे। अब डेल डिलीट से अगर आप रिलेट कर पाए, क्योंकि डेल की होती है, तो that can not be deleted, जिसको मिटाया नहीं जा सकता, डिलीट नहीं किया जा सकता। सीखते चलिए वन बाय वन सारे के सारे वर्ड। हम्म, ठीक है, अनडिस्पेंसिबल। अब अनडिस्पेंसिबल, डिस्पेंसर, डिस्पेंसिबल को देखो, डिस्पेंस को आप कैसे रिलेट कर सकते हो? ये वो चीज़ें होती हैं जिसको बदला नहीं जा सकता, चेंज नहीं किया जा सकता, मोड़ा नहीं जा सकता, उसके लिए आता है indispensable that can not be bent. Bent का मतलब होता है मोड़ना, जिसको मोड़ा नहीं जा सकता, अनडिस्पेंसिबल। अच्छा, डिस्पेंसर अगर आपको पता हो, डिस्पेंसर क्या होता है इसके बारे में कुछ आइडिया है? Can not be bent, unbendable भी होता है, और a person who is absolutely necessary for someone और समथिंग, ये भी होता है। इनडिस्पेंसिबल, जिसको आप सेपरेट ना कर सको, जो किसी चीज़ का बहुत ज़रूरी हिस्सा हो। हाँ, ऐसे आप समझो, can not be separated मतलब इम्पॉर्टेंट पार्ट, किसी भी चीज़ का इम्पॉर्टेंट पार्ट जो होता है उसको बोलते हैं इनडिस्पेंसिबल। डिस्पेंस नहीं कर सकते। हाँ देखो, डिस्पेंस से आप इसको ऐसे समझ लो, डिस्पेंसर होता है, जैसे आपने देखा होगा वाटर डिस्पेंसर होता है, पानी की एक मशीन लगाई जाती है ना जिसमें से आप पानी निकालते हो कप वगैरह में पुश करके बटन, ऑफिस वगैरह में आपने देखा होगा एक वाटर डिस्पेंसर होता है। तो डिस्पेंसर मतलब होता है पानी को उसमें से निकालने के लिए। तो इनडिस्पेंसिबल है मतलब उसको आप उससे निकाल नहीं सकते, उससे अलग नहीं कर सकते, क्योंकि वो उसका अभिन्न हिस्सा है जिसको उससे अलग नहीं किया जा सकता, उसका बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। तो a person who is absolutely necessary for someone और समथिंग, इसलिए उसको उससे अलग करके नहीं देखा जा सकता, हाँ, उसको बोला जाता है इनडिस्पेंसिबल। जैसे दो चीज़ें जो एक दूसरे का ज़रूरी हिस्सा हैं, पेन और कैप हो गया, भाई एक नहीं होता तो ज़रूरी हिस्सा है ऑब्वियसली। ऐसी चीज़ें जो एक दूसरे का अभिन्न हिस्सा हैं, जिनके बिना एक के बिना दूसरे का काम नहीं चलना है, वो मतलब दूसरी चीज़ बेकार हो जाएगी उसके बिना, ऐसे समझिए, तो वो होता है इनडिस्पेंसिबल। इनएफेबल और इनफैलिबल, ये दोनों वर्ड भी बड़े इंपॉर्टेंट हैं। इन वर्ड्स को जस्टिफाई करिए। इनएफेबल का मतलब क्या है, जल्दी से आपको मौका दे रहा हूँ, फटाफट जल्दी से डिस्क्राइब कर दीजिए एक बार। इनएफेबल का मतलब क्या होता है? हाँ ठीक है, रिलेट करो, रिलेट करो। इनएफेबल, इनफेलिबल। देखो इनएफेबल का मतलब होता है that can not be expressed, जिसको एक्सप्रेस नहीं कर सकते, शो नहीं किया जा सकता, वर्ड्स, वर्ड्स में बताया नहीं जा सकता उसके लिए। और इनफेलिबल मतलब होता है विदाउट फॉल्ट, जिसके अंदर कोई कमी ना हो। फैलिबल मतलब कमी मान लो, तो फॉल्ट जिसके अंदर ना हो वो इनफेलिबल। तो करेक्ट आंसर जो क्वेश्चन नंबर थ्री का बनता है वो इनडिस्पेंसेबल बनता है, सेकंड वाला। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछ रहे हैं? In the following question four words are given, out of which only one word is correctly spelled. Spelling का क्वेश्चन है, गेस करिए सही स्पेलिंग। और द वर्ड इज बटालियन, बताइए बटालियन की सही स्पेलिंग क्या होती है। करेक्ट ऑप्शन आना चाहिए आपका, हाँ जल्दी से फटाफट। Battalion B A double T A L I O N होती है, B A T A double L I O N होती है। Battalion B A T A L I O N, कोई चीज़ डबल नहीं है। और बटालियन में डबल टी डबल एल, एक में सिंगल एल, एक में सिंगल टी, एक में दोनों सिंगल और एक में दोनों डबल, ऐसे ऑप्शंस क्रिएट किए गए हैं। बताना है आपको सही आंसर। देखो मैंने इसको कैसे याद किया था, मैं अपना तरीका आपको बताऊं तो भाई बटालियन आपको पता है सेना की होती है और सेना का काम होता है बैटल लड़ना, तो एक तो बैटल इससे याद रखो है ना, बैटल युद्ध से, और दूसरा बैटल में शेर की तरह लड़ते हैं। तो क्या चीज में डबल दिख रही है भैया? बैटल से डबल टी लेना और लॉयन से एल लेना, ये नहीं कि एक एल ए और एक एल ए मिला के डबल एल कर दो, नहीं। बटालियन में सिंगल एल होता है, लॉयन होता है, और बैटल का डबल टी होता है। तो बटालियन की जो करेक्ट स्पेलिंग निकलती है ना वो आती है फर्स्ट वाली, B A double T A L I O N, battalion. First one is the correct answer. Question number five, in the following question out of the four elements choose the alternative express करता है meaning of the idiom phrase. Idiom and phrase का क्वेश्चन है। ईट वंस वर्ड्स, अपने वर्ड्स को खाना, इसका मतलब क्या है? Forgive and forget, become less acceptable, retract करना, व्हाट वन हैज सेड, जो पर्सन ने कहा है उससे मुकर जाना, उसको सुधार लेना, वापस एक्सेप्ट कर लेना कि गलत कह दिया है, ये रिट्रैक्ट सुधारना होता है जो मैंने बोला उसको। एंड अपोज स्टर्नली, बहुत स्टर्नली होकर के, मतलब जिद्दी होकर के, रूड होकर के अपोज करना।
करेक्ट आंसर जो ईट वन वर्ड्स का मतलब होता है कि अपनी गलती को सुधार लेना। अगर मैंने गलती से कुछ गलत बोल दिया है और मैं बोलना चाहूँ कि मैं अपनी गलती सुधारता हूँ, ये नहीं ये होना चाहिए था, तो मुझे बोलना पड़ेगा I eat my words. My लगाओगे वंस की जगह जिसको भी गलती सुधारनी है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड, ये होगा retract what one has said. ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए, ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस पूछा गया है और ए बी सी डी में जो सही होगा, ए का मतलब फर्स्ट नहीं है, ए का मतलब सेकंड वाला आंसर, बी का मतलब फोर्थ वाला आंसर। देख लो ये चीजें थोड़ा ध्यान देना। आई वुड बाइंग, वुड के साथ बेस फॉर्म आती है तो ये ऑप्शन तो नहीं होगा। I shall buy this book if you like it और नॉट। देखो और का इस्तेमाल कभी इफ के साथ नहीं होता, और का इस्तेमाल होता है या तो आइदर के साथ या वेदर के साथ, ठीक है ना। और यहाँ भी दिया है, इफ यहाँ भी दिया है, तो डी वाला ऑप्शन खत्म हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन खत्म होगा। ये रूल ध्यान रखना, इफ के साथ और का इस्तेमाल नहीं होता, और का इस्तेमाल या तो आइदर के साथ होता है, ईदर और या वेदर और होता है, ठीक है ना। और वेदर सिनोनिम होता है इफ का। की करेक्ट ऑप्शन होगा सी वाला, और सी का मतलब होगा फर्स्ट वाला। First one is the correct answer. Question number seven, in the following question sentences given with the blank to be filled appropriate word. अच्छा, सेंटेंसेस दिए हैं, इसमें फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है। He became a minister, वो मिनिस्टर बना। He didn't allow any of his relatives to live with him. अच्छा, उसने किसी अपने रिलेटिव को साथ रहने के लिए अलाउ नहीं किया। एज लॉन्ग एज, जब तक, जब तक वो मिनिस्टर रहा ऐसा तो हो सकता है, लेकिन जब तक वो मिनिस्टर बना ऐसा नहीं हो सकता। इन केस का मतलब होता है इफ, अगर वो मिनिस्टर बना, वो उसने अलाउ नहीं किया। देखो ये रियल सेंटेंस है, ठीक है ना, इमेजिनरी नहीं है, और ये इमेजिनरी है तो ये एलिमिनेट हो जाएगा। एज सून एज, जैसे ही वो मिनिस्टर बना उसने किसी रिलेटिव को, हाँ ये हो सकता है। In order that, in order का मतलब होता है पर्पस बताता है, उद्देश्य। तो मिनिस्टर बनने के उद्देश्य से उसने अलाउ नहीं किया, नहीं ये भी नहीं, मिनिस्टर तो चाहते हैं उनके साथ भीड़ रहे, ये नहीं होगा। ये थर्ड वाला ऑप्शन होना चाहिए correct answer. As soon as he became a minister, जैसे ही वो मिनिस्टर बना उसने अपने रिलेटिव्स को दूर कर दिया, मतलब उनके साथ रहने से मना कर दिया, अलाउ नहीं किया उसने किसी और को। क्वेश्चन नंबर एट में वॉइस का क्वेश्चन है और पूछा गया पैसिव वॉइस में सेंटेंस को चेंज करना है। Her failure to get admission in the science stream surprised us. देखो यहाँ पर वर्ब यूज हुई है सेकेंड फॉर्म में, और वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है तो मैंने पढ़ाया ये ट्रिक्स के फॉर्म से कि बी की सेकंड फॉर्म आएगी, यानी हर हाल में ये सेंटेंस वॉज या वर से बनेगा। यहाँ आर दिया है तुरंत एलिमिनेट करिए, यहाँ वर दिया हुआ है ये हो सकता है, हैड बिन नहीं हो सकता और हैव बिन तो बिल्कुल नहीं हो सकता। Second is the correct answer. खत्म हो गया क्वेश्चन। देख के डिसाइड करने वाला दो सेकंड का क्वेश्चन है, ठीक है ना। ना समझ में आया भैया तो एक बार प्लीज फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर लो, देखते ही टिक कर पाओगे आंसर। अच्छा, describe how will you tell in passive voice that he was eating a large pizza. Eating ING form है, देखो वर्ब की आईएनजी फॉर्म, तो यहाँ बी की आईएनजी फॉर्म आएगी, मतलब हर हाल में ये सेंटेंस बीइंग से बनेगा। अब बीइंग कितने में है, देखो यहाँ पर कहीं बीइंग नहीं है तो ये एलिमिनेट हुआ, यहाँ पर बिन दिया हुआ है ये एलिमिनेट हो गया, ये बीइंग दिया हुआ और यहाँ भी बीइंग नहीं है तो ये भी एलिमिनेट हो गया। Third one is the correct answer. देखते डिसाइड, खत्म। क्वेश्चन नंबर टेन, टेन की बात कर लेते हैं, क्या पूछ रहे हैं। A set of these sentences is split into four parts. अच्छा, पी क्यू आर एस का क्वेश्चन है, रैंडम ऑर्डर में नहीं दिए, प्रॉपर ऑर्डर में दिए गए नहीं है, कंबाइन करना है, ठीक है। A young woman was looking deathly pale and very frightened. एक यंग वुमन थी जो आ, मतलब बहुत मरने वाली अवस्था की बता रहे हैं, पेल मतलब पीले पीले पड़ जाना, डेथली मतलब बहुत मरने वाली हालत में थी, एंड वेरी फ्राइटेंड बहुत डरी हुई थी। I felt sorry for her as I looked her into her eyes. मुझे बड़ा अफसोस हुआ, I felt sorry for her मतलब यहाँ पे अफसोस की बात कर रहे हैं जब मैंने उसकी आंखों में देखा। Without saying a word she gave me a ring. बिना कुछ बोले उसने मुझे एक रिंग दी। Then she ran out of the shop as if the place was on fire. और फिर उसने मुझे एक, और फिर वो शॉप से बाहर भाग गई जैसे आग लगी हो वहाँ पे। अच्छा, the place was on fire, ठीक है। बताइए सही आंसर क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का, जल्दी से फटाफट। आपके लिए क्वेश्चन है ये रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन, क्विकली डिसाइड करिएगा।
कहाँ से शुरू करेंगे? देखो बाकी जगह अगर आप देखो ना तो यहाँ हर है, यहाँ शी है, यहाँ भी शी है, तो ऑब्वियसली यहाँ से साफ साफ पता लग रहा है कि शुरू तो नहीं होना है। शुरू तो हम लोग यंग वुमेन से करेंगे क्योंकि उसी के लिए हर जगह ये शी और हर आया है, तो ए वाला सेंटेंस से शुरुआत होनी चाहिए। ये दोनों तो एलिमिनेट हो गए, ठीक है ना। अच्छा, देन शी रैन आउट, फिर वो बाहर चली गई। देन किसके लिए आया है, किसके बाद, फिर या उसके बाद वो शॉप से बाहर भाग गई, ठीक है ना। अच्छा, I felt sorry for her, मुझे उसके लिए अफसोस हुआ, उसके बाद वो बाहर भाग गई, ये सेंस नहीं बन रहा है। उसने मुझे एक रिंग दी, देन शी रैन आउट, यानी सी के साथ पेयर बन रहा है डी का, सी और डी का पेयर। अब सी और डी का पेयर अगर आप देखोगे तो आपको यहां दिखेगा ए से शुरुआत और सी और डी का पेयर, यानी इसका मतलब करेक्ट आंसर होगा सेकंड वाला। खत्म हो गया। बस यही लॉजिक्स ध्यान रखने हैं। एक डेफिनेट पेयर ढूंढ लो और उसके बाद में ओपनिंग अगर मिल जाए तो वो ओपनिंग ढूंढ लीजिए। यहाँ भी देखो पी क्यू आर एस वाला क्वेश्चन यहाँ भी दिया हुआ है, मतलब फिर वही पैटर्न फॉलो करेंगे। देखो वन बाय वन क्या लिखा है, द माउंटेनियर्स, माउंटेनियर मतलब पर्वतारोहियों की बात कर रहे हैं, set up a camp at a height of 15,000 feet, then they started climb. अच्छा, उन्होंने कैंप सेट किया और फिर चढ़ना शुरू किया, ऐसा तो I am sure नहीं होता है। They struggled up a steep slope, steep का मतलब होता है सीधी, स्लोप का मतलब ढलान, ढलान है लेकिन बहुत तिरछी नहीं है, मतलब ऐसे नहीं है जिस पे चढ़ना आसान हो, सीधी ढलान जो होती है, ठीक है ना, मतलब ऊंची चढ़ाई, बहुत सीधी चढ़ाई, उसके लिए बात कर रहे हैं। Stopped at the height of 20,000 feet, ठीक है ना। अच्छा, there they stayed for a week to get accustomed to the climate. Climate के अकस्टम्ड होना मतलब इनका आदी होना, ठीक है ना। अब आदी होने के लिए there they stayed, वहां वो रुके, कहाँ रुके होंगे? 15,000 फीट पे उन्होंने सेटअप किया, उस वहां पे रुके, या फिर 20,000 पे सेटअप किया वहां पे रुके, यही दो जगह हो सकती हैं, है ना। हम्म, अब अगर आप ध्यान से देखो, then they started climb, हाँ, there they stay, कुछ एक हफ्तों के लिए रुके। हम्म, अब दो ही जगह ऑप्शन है, देखो, या तो सी से शुरू होगा या ए से शुरू होगा। सी से दे स्ट्रगल्ड अप होना नहीं चाहिए, तो दोनों ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, ठीक है ना। दोनों सेंटेंसेस में ए से शुरुआत है और सी से एंड है, यानी अब दो ही ऑप्शंस बचते हैं, या तो बी डी है या डी बी है।
सिंपल सा लग रहा है, लॉजिक तो यही बनता है। ए से शुरुआत होगी, सी एंड होगा, बी और डी और डी और बी में है कंफ्यूजन। अब आप खुद देखो, देन दे स्टार्टेड क्लाइम, पहले बी रखें, देयर दे स्टेड या अकस्टम्ड हो गए, मतलब आदी हो गए क्लाइमेट के, फिर उन्होंने चढ़ना शुरू किया। तो लॉजिकली पहले आदी हो गए फिर उन्होंने चढ़ाई शुरू की, यानी पहले डी आएगा फिर बी आएगा। करेक्ट आंसर हो गया हमारा थर्ड वाला। नेक्स्ट ट्वेल्व बता दीजिए, select the most appropriate synonym of the given word. Synonym चाहिए सबसे पहली चीज। अब रिलक्टेंट का मतलब होता है हिचकिचाना, हिचकिचाना इसका मतलब होता है किसी काम को करने में झिझकना, संकोच करना, ठीक है ना। अब मतलब उस काम को करने से बचना, उस काम को करने में थोड़ा सा हिचकिचाना। अनविलिंग का मतलब होता है अनिच्छा, उस काम को करने की इच्छा ना हो। प्लीज्ड का मतलब खुश होना, अफ्रेड का मतलब डरना, पता है आपको। स्टीडी का मतलब बिल्कुल दृढ़ होना, मतलब निश्चित होना। तो अब आप खुद देखो, सिनोनिम पूछा गया है, रिलक्टेंट है, किसी काम को आप करने से हिचकिचाते हैं क्योंकि आपकी करने की इच्छा नहीं होती। Unwilling should be the correct answer. Question number twelve का first one. Question number thirteen, select the most appropriate option that can substitute the underline segment in the given sentence. ये सेंटेंस दिया है, अंडरलाइन किया गया एक पार्ट, करेक्शन करना। The hostels were heavy booked for the festival in Banaras. अच्छा ठीक है, हॉस्टल्स है are heavy booked, were heavily booking, नहीं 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 नहीं, बुक किए गए थे, पैसे में बनेगा, आईएनजी फॉर्म तो नहीं आएगी, नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड। हाँ देखो, बुक्ड ये जो है वो वर्ब है, और वर्ब के लिए जो वर्ड आना चाहिए वो हैवी नहीं आना चाहिए, एडवर्ब आना चाहिए। तो हैवी की जगह हैवीली होना चाहिए, है ना। तो हैवीली और बुक्ड ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे हैवी बुक्ड दिया है, ये भी गलत हो जाएगा, और यहाँ तो पार्ट दिया हुआ गलत है ही है, हैवी बुक्ड होगा ही नहीं, हैवीली बुक्ड होगा क्योंकि हैवी एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव में जब एल वाई ऐड करते हैं तब मिलता है एडवर्ब, हैवी एडजेक्टिव है ऐसे, लेकिन हमें यहाँ चाहिए है एडवर्ब, इसको एडवर्ब बनाना पड़ेगा, और एडवर्ब बनाने के लिए एल वाई ऐड करना, ये मैंने एडवर्ब में पढ़ाया है, ठीक है, रिवाइज करना वहां से हो जाएगा। तो एडवर्ब चैप्टर से ये क्वेश्चन आया हुआ है, थर्ड वाला होगा सही आंसर। 14 में in the following question out of the four alternatives choose the alternative best expresses the meaning of the idiom phrase. Okay, idiom phrase का क्वेश्चन, और शायद ऐसी फ्रेज जो आपने कॉमनली नहीं सुनी होगी या शायद हो सकता है ना ही पढ़ी हो। Rose coloured glasses, rose coloured glasses का मतलब क्या होता है? A positive outlook on life, life का पॉजिटिव आउटलुक देखना मतलब पॉजिटिव वे में लेना। इन डिफिकल्ट सिचुएशन, बुरी सिचुएशन में होना। एन आउटडेटेड एटीट्यूड, एक ऐसा एटीट्यूड जो पुराना हो गया, प्रचलन में नहीं है।
A belief not based on fact, fact पे बेस्ड आपका जब बिलीव या विश्वास नहीं होता, मतलब जिसमें फैक्ट्स ना हो, उस बिलीफ को ये बोलते हैं। अब सही आंसर जानते हैं, रोज कलर्ड ग्लासेस का एक्चुअली मतलब होता है लाइफ के प्रति जो पॉजिटिव एटीट्यूड होता है, a positive outlook on life. First one should be the correct answer for question number 14। बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान रखना। 15 में क्या बोल रहे हैं, most appropriate direct form of the sentence. Direct में चेंज करना है, इनडायरेक्ट दिया हुआ है। अच्छा, the salesman said that he had verified, had verified देखो, all the bills while the goods were being packed. Okay, अच्छा गुड्स के साथ यहाँ पर वर दिया हुआ है और यहाँ गुड्स के साथ वॉज दिया है, तो ये एलिमिनेट कर दो, होगा नहीं। The salesman said I am verifying, am verifying को हैड वेरीफाइड में चेंज नहीं करते, वॉज वेरीफाइंग में चेंज करते हैं, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। I have verified हो सकता है हैड वेरीफाइड, आर पैक्ड का चेंज हो जाएगा वर पैक्ड में, ये ऑप्शन हो सकता है। द आई वेरीफाइड का चेंज भी हैड वेरीफाइड में हो सकता है, बहुत बढ़िया। Goods were being packed. Okay, the salesman said I verified all the bills while the goods were being packed. नहीं, ये ऑप्शन अगर होता were being होता तो had been में चेंज होता, ठीक है ना, परफेक्ट टेंस में। हम्म, I have verified all the bills while the good are, नहीं नहीं ये वाला ही होगा। बताइए यार, पैक्ड यहाँ पे दिया, देखो यहाँ बीइंग दिया और यहाँ पर बीइंग नहीं दिया है, तो बीइंग तो गलत हो ही गया ऑब्वियसली, इसलिए सही आंसर। हाँ, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस का तो पैसिव फॉर्म बनता ही नहीं है पास्ट का, ये पास्ट का परफेक्ट कॉन्टिन्यूस अगर चेंज करते तो पैसिव नहीं बन पाता। Yes, fourth one should be the correct answer. बहुत बेहतरीन क्वेश्चन क्रिएट किया गया है। नाउ 16 देखिए, following questions out of the four items choose the expresses the meaning of the idiom phrase. Okay, one track mind, बहुत सिंपल सा है इसको गेस करना। ऐसा माइंड जो एक ही ट्रैक पे दौड़े, मतलब भटकाव नहीं होता जिसमें। Thinking of another point of view नहीं, दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू कोई दिमाग में ही नहीं आता। Using a well known path, अच्छे मतलब पता हो जिस रास्ते पे उस पे चलना। Always thinking of only one thing हो सकता है। वेटिंग एंक्शियसली फॉर समथिंग, किसी चीज़ का बहुत बेचैनी के साथ इंतजार करना, ये भी नहीं होता। Third should be the correct answer.
Now 17, in the following question, four words are given, out of which only one word is correctly spelled. Okay, and the word is parallel. Correctly spelled word आपको फाइंड करना है। पैरेलल की सही स्पेलिंग आपसे पूछ रहे हैं, गेस करिए फटाफट। और फिर से देखो क्या इन्होंने किया है, डबल आर कर दिया, डबल एल कर कर दिया है, ई, यहाँ ई कर दिया ए की जगह। अब सही वर्ड डिसाइड करिए क्या होना चाहिए, पैरेलल की सही स्पेलिंग। फटाफट बताएं जल्दी से, पैरेलल की करेक्ट स्पेलिंग क्या होनी चाहिए, क्विकली जल्दी से। पैरेलल में आर कितने होते हैं और ई होता है, ए होता है, ये छोटी छोटी चीज़ें ही बस आपसे ध्यान से पूछी गई हैं। फटाफट जल्दी से, पैरेलल। हम्म, बहुत बढ़िया। पी ई नहीं होता, पी ए होता है। यहाँ तो I am sure आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। हाँ, पी ए होता है, आर भी के बाद भी ए होता है, डबल आर नहीं होता ये हटा दीजिए, ई नहीं होता ये हटा दीजिए, पी ई नहीं होता ये हटा दो। पैरेलल की spelling, fourth one is the correct answer. Yes, 18 में क्या बोल रहे हैं, select the option that can be used as a one word substitution, slowly moving mass और रिवर ऑफ आइस। बहुत बेहतरीन ऑप्शंस हैं, ध्यान से देखो। ग्लेशियर, टाइफून, एवलांच, ब्लिजार्ड। अब ये चारों वन वर्ड्स आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से देखो, इनमें डिफरेंस समझो और सीखो।
ग्लेशियर होता है सही आंसर, एक ऐसी नदी या बहुत सारी बर्फ जब धीरे धीरे बहती हो नदी के फॉर्म में, हिमनद जिसको बोलते हैं, हिम नदी जिसको बोलते हैं, वो ग्लेशियर होता है। ग्लेशियर पानी, ऐसा ठंडा पानी होता है या बर्फ ही बर्फ होती है, बड़ी बहुत भारी मात्रा बर्फ की जो बह रही हो नदी के फॉर्म में, ग्लेशियर। टाइफून होता है आ, समुद्री तूफान, पानी का जो तूफान होता है ना उसको बोलते हैं टाइफून, जिसमें पानी का भंवर बनता है, पानी का भंवर बनता है और तूफान आता है, चक्रवात, पानी का जो चक्रवात बन जाए उससे बोलता है। हवा का चक्रवात आपने देखा होगा, ऐसे पानी का बनता है तो उसको टाइफून कहते हैं। एवलांच क्या होता है? स्लाइडिंग ऑफ आइस, ठीक है ना, या स्नो, स्नो बेसिकली बेटर रहेगा। स्नो स्लाइडिंग जब बहुत तेजी से ढलान से उतरती है ना बर्फ, बहुत भारी मात्रा बर्फ की जब स्लाइड होने लग जाए, जैसे लैंड स्लाइडिंग होती है वैसे जब स्नो स्लाइडिंग होती है उसको एवलांच कहा जाता है। एंड ब्लिजार्ड होता है बर्फ का तूफान, बहुत ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं, चारों तरफ कोहरा हो जाता है, बर्फबारी शुरू हो जाती है, उस तूफान को बोला जाता है ब्लिजार्ड। करेक्ट आंसर जो यहाँ होगा वो फर्स्ट वाला होगा, glacier. Now question number 19, यहाँ क्या बोला गया है? 19 में बोल रहे हैं in the following question sentences fill in the blank का क्वेश्चन है। अच्छा, अप्रोप्रिएट ऑप्शन, कार्ट, कार्ट का मतलब गाड़ी, loaded with mangoes turned upside down, turn upside मतलब पलट गई बिल्कुल, ठीक है ना। तो एक गाड़ी थी जो उसमें मैंगोज लदे हुए थे ऑन मेन रोड। अच्छा, ऑप्शंस अगर आप देखो तो आर्टिकल का क्वेश्चन है, ठीक है ना। कार्ट की बात पहली बार कर रहे हैं, किसी पर्टिकुलर कार्ड की एक निश्चित कोई कार्ड है नहीं, तो यहाँ जो सही आंसर आना चाहिए वो देखो आएगा। A cart loaded with mango, एक कार्ट थी जो लोडेड थी upside down on main road, main road एक पर्टिकुलर रोड की बात कर रहे हैं, तो यहाँ जो आंसर आना चाहिए वो आना चाहिए the, on the main road. तो ए और द वाला ऑप्शन अगर आप देखोगे तो थर्ड वाला आपको मिलेगा जाकर के सही answer. Third should be the correct answer for question number 19। 20 में क्या बोल रहे हैं? Select the option, substitute the underline segment. अच्छा, आई कुड नॉट स्लीप, मैं सो नहीं सका। In case of being very tired, बहुत थका होने की वजह से सो नहीं सका, तो ये लॉजिक तो कुछ बनता नहीं है, तो जो दिया हुआ पार्ट है वो तो गलत है, थके होने की वजह से तो सो गया, ठीक है ना। अच्छा, इवन दो, इवन दो का मतलब हालांकि, हालांकि बन सकता है सेंस, मैं सो नहीं सका हालांकि बहुत थक गया था, हो सकता है ऑप्शन। इन स्पाइट ऑफ का मतलब भी होता है के बावजूद, थके होने के बावजूद मैं सो नहीं सका, ये भी हो सकता है। In order of, in order of नहीं होता, इन ऑर्डर टू होता है, ये भी हटा दीजिए, मतलब वही पर्पस वाला।
ठीक है ना, इन ऑर्डर टू होता है यहाँ पर। अच्छा, अब दोनों ऑप्शंस देखो, हालांकि मैं थका हुआ था, इन स्पाइट ऑफ थकने के बावजूद नहीं सो पाया, इन दोनों में जो सही ऑप्शन होगा उसको जरा ध्यान से समझना। अब इन स्पाइट ऑफ प्रेपोजिशन है और इवन दो कंजंक्शन है, और कंजंक्शन का एक रूल मैंने कंजंक्शन में भी पढ़ाया है, प्रोनाउन में भी पढ़ाया है, प्रेपोजिशन में भी पढ़ाया है कि कंजंक्शन के बाद सब्जेक्ट आना चाहिए, और यहाँ कहीं भी आप देख लो सब्जेक्ट नहीं आया। अगर यहाँ लिखा होता आई वॉज वेरी टायर्ड तो हम इवन दो आंसर टिक करते, और अगर सब्जेक्ट नहीं है प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है ना, या सब्जेक्ट नहीं आता ये पार्ट, तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो इन स्पाइट ऑफ हो जाएगा। Third one is the correct answer. Even though सही होता, अगर आई लिखा होता I was very tired, even though I was very tired होता तो सही हो जाता। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। नाउ क्वेश्चन नंबर 21 से 25 कॉम्प्रहेंशन का कुछ पोर्शन आएगा। देखो, टेम्पटेशन, लालच, ठीक है ना, किसी भी चीज का लालच जो होता है, ऑफ वन काइंड और अनदर ल्यूर एवरीवन। ल्यूर का मतलब होता है ललचाना, किसी भी चीज़ के लालच जो होती है, मतलब आकर्षण वाला लालच, किसी चीज़ को हम पसंद करते हैं, चाहते हैं हमें मिल जाए, उसके सेंस में। The important thing is to prevent them from gaining a foothold in our, important क्या है कि चीज़ को रोकना कि इसके पैर जमे हमारे कहाँ पे, लालच कहाँ आता है आप बताओ, आंखों में आ सकता है, खाने की चीज़ों को देख करके, हाँ, या दिमाग में आ सकता है, दो ही चीज़ें हो सकती हैं। As soon as we detect the first sign of temptation, जैसे ही पहला साइन मिले, पहला लक्षण दिखाई दे, वी शुड बिकम वॉचफुल, सावधान हो जाना चाहिए। एंड ब्लैंक दिया है आर अटेंशन, और अपनी attention to good and noble thoughts, अपने जो अटेंशन है हमें वो नोबल थॉट्स की तरफ ले जाना चाहिए। टर्न करना, शिफ्ट करना, चेंज करना, मोल्ड करना, ऐसा कुछ सेंस आएगा यहाँ पर। If we wait till the temptation becomes, अगर हम इंतज़ार करेंगे कि जो टेम्पटेशन है वो बिकम्स टू, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, we are likely to fall, तो हम, हमारा पतन हो, फॉल मतलब यहाँ पे पतन की बात कर रहे हैं, तो हमारा पतन होना है। अच्छा, playing with the temptation amounts to welcoming it, मतलब इसके साथ टेम्पटेशन के अमाउंट्स के साथ मतलब प्ले करना, कि मतलब उसको इंटरटेन करना, उसके साथ एडजस्ट करना, to welcoming it amounts to welcoming it, playing with the temptation amounts to welcoming it. अच्छा, मतलब टेम्पटेशन के साथ खेलना उसको वेलकम करने के बराबर है कि आप अगर उसको कंट्रोल नहीं करोगे तो मतलब आप उसका स्वागत कर रहे हो। In fact the safest is to, the safest way, safest method, safest technique is to avoid situation in which we may be tempted. मतलब उस सिचुएशन को ही अगर आप अवॉइड कर दो तो वो सबसे अच्छा तरीका है। If despite, if despite all our care, अगर हर तरह की मैं कोशिश करने के बाद, ध्यान रखने के बावजूद अ टेम्पटेशन बिकम सीवियर, अगर लालच बहुत बढ़ जाए, वी ब्लैंक लिखा है नॉट गेट अपसेट और डिसअपॉइंटेड, तो हमें डिसअपॉइंटेड नहीं होने की ज़रूरत है। We need not, we must not, ऐसा कुछ आएगा, but turn to a good friend for advice and help, बल्कि एक अच्छे फ्रेंड के पास जाइए, उससे एडवाइस लीजिए, मदद मांगिए, हो जाएगा सही। तो पैसेज अच्छा है। ऑप्शंस देखते हैं। Temptation of one kind और अनदर ल्यूर एवरीवन, हाँ किसी ना किसी तरह से सबको ललचाता है। The important thing is to prevent them from gaining a foothold in our minds हो सकता है, आईज हो सकता है, बॉडीज नहीं हो सकता, सोल नहीं हो सकता, सोल में टेम्पटेशन नहीं आता। माइंड और आईज के थ्रू, हम्म, आगे लिखा था ना, नोबल थॉट्स लाने, अब थॉट्स आप आंखों में नहीं ला सकते, तो इसका मतलब माइंड में ही आया होगा, उसी को बदलने की बात कर रहे हैं, तो माइंड्स हो सकता है। अच्छा, as soon as we detect the first sign of temptation, जैसे पहला साइन मिले आपको, वी शुड बिकम वॉचफुल, सावधान हो जाना चाहिए, and our attention, turn our attention, change our attention, twist our attention. Revolve तो घूमने के लिए होता है, ट्विस्ट मोड़ने के लिए होता है। टर्न आवर अटेंशन, अटेंशन को चेंज नहीं, अटेंशन को चेंज नहीं करते, अटेंशन चेंज नहीं की जाती, अटेंशन को टर्न किया जाता है। Turn our attention to good and noble thoughts. Next पढ़िए 23 एंड 24 के लिए, फटाफट गेस करिए क्या होना चाहिए सही answer. Hmm, if we wait till the temptation becomes too blurry, burly, नहीं बर्ली नहीं, ब्लरी आई थिंक होना चाहिए था। वीक तो नहीं, तब तक कमज़ोर हो, स्ट्रांग हो, फीबल का मतलब भी वीक ही होता है, है ना। बहुत ज़्यादा क्या हो जाए टेम्पटेशन, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए, हाँ ठीक है, स्ट्रांग हो सकता है। बर्ली, बर्ली अम, सही है, एक ब्लरी होता है, एक बर्ली, बर्ली का मतलब होता है बहुत हेल्दी, मस्कुलर, मतलब बहुत ताकतवर, पावरफुल, पावरफुल मतलब फिजिकली बॉडी वॉडी जिसकी होती है ना उसके लिए आता है बर्ली, ठीक है ना, मस्कुलर के लिए, तो मस्कुलर वाली बात नहीं कर रहे हैं, strong. We are likely to fail, fall, हाँ मतलब पतन होना है। अच्छा, फोर्थ के लिए चाहिए यहाँ पे, in fact the safest item, object, track, thing. Safest item तो नहीं है, सेफेस्ट ऑब्जेक्ट भी नहीं है, वस्तु भी नहीं है, सेफेस्ट ट्रैक इज नहीं, सेफेस्ट थिंग इज, सेफेस्ट थिंग, हाँ सबसे सेफ चीज़ ये है कि हम अवॉइड करें, सिचुएशन को ही अवॉइड कर दें। थिंग होना चाहिए यहाँ पर करेक्ट आंसर फोर्थ के लिए। और फिफ्थ के लिए आप देख लो, बता दो सही आंसर क्या लिखा है। If despite all our care temptation become severe, we upset नहीं होना है, वी वुड नॉट तो नहीं होगा, माइट भी नहीं, पॉसिबिलिटी की बात भी नहीं कर रहे हैं, वी कुड नॉट भी नहीं, शुड बचता है एक ऑप्शन, मस्ट नीड की तरह से शुड ऑप्शन बचता है, ठीक है ना। We should not get upset, upset नहीं होना चाहिए, अच्छे दोस्त के पास जाइए, मदद मांगिए, सलाह मांगिए, हो जाएगा काम आपका, ठीक है। चलिए ये थे आज के 25 क्वेश्चंस। आई होप चीज़ें हेल्पफुल हुई होंगी। कंटिन्यू करेंगे इसी सेगमेंट को हम लोग आगे भी, तैयार रहिएगा, प्रैक्टिस करते रहिएगा और रिवाइज कर लीजिएगा। सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है रिवीजन और प्रैक्टिस। कोई प्रॉब्लम आती है कमेंट सेक्शन में आप मेंशन कर दीजिए, ये इस पर्टिकुलर हाँ प्लेटफॉर्म पर आपको सारे के सारे सोल्यूशंस मिलते रहेंगे, ठीक है ना। चलिए लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, कंटिन्यू रखेंगे इसी सेगमेंट को। जुड़ने के लिए thank you very much, all the very best आपके एग्जाम्स के लिए। टेक केयर बेटा।